कर दो कर दो कि मैं सभी का स्वागत करता हूं फिजिस ग्यान मुकेशनेक चैनल पर आपको पता है कि मैंने न्यू सिलाबस के जो इंपॉर्टन्स क्वेशन से जो एक्जाम में आने की चांसेस वो इसके सिरी स्टार्ट हो चुके है तो इसमें हम लोग बात करने वाले क्लाश 12 का फिजिक चप्टर 3 केटीजी कानेटिक थेरियो अब गैसेस राडियेशन ये चप्टर पांच मार्क और विट आप्शन साथ मार्क के लिए विए सबसे मेनिक बात बात बताओ पहले तीनों चप्टर साथ साथ मार्क के लिए है विट आप्शन पकड़ा जाये तो मतलब बहुत ज़्यादा वेट है जब यहाँ साथ मार्क समझते हो ना तेन परसेंडेश सातर मार्क का पेपर है पूरा साथ मार्क मतलब दस परसेंडेश तो थर्टी परसेंडेश पहले तीन चप्टर ही खा लेते हैं मतलब इंपोर्टन्स है तो इसको परबात तो होनी है यह बहुत ज़रुए है, तो सबसे पहले सवाल है आपके लिए, देखना है, कि what are the gas law, wise law क्या है, charge law क्या है, यह लिसाट ला क्या है, यह law के बार में पढ़ना है, law आने के chances होते हैं, दो मार के लिए, Prove the relation between pressure of a gas and speed of molecules, ठीक है, एक रूम में जो ग्यास molecules होते हैं, इसके बार में बता है, derive an expression for root mean square speed of molecule of gas in the term of absolute temperature के बार में बताना है, ठीक है, how its kinetic energy of gas molecule related to the temperature, derive the relation using the kinetic theory of gases, actually यह दो तीन question हैं नवाया, एक दुसरे के mix-up ही यह, यह questions के ज़्यादा नहीं है, आपको लगेगा कि सर ने आज questions, numbers of questions बढ़ा दिया, नहीं नहीं यह questions को अलग कर दिया, बाकि कुछ नहीं है, derive the mass relations for molar as well as the principle pacific heat, state the law of equipartations of energy, hence the calculation of molar pacific heat, एक मिनिट बच्चो, I think मैंने कुछ गलत तो नहीं किया, पाच्वे नमबर का जो सवाल है, चट्वे नमबर का सवाल, चट्वे नमबर का सवाल मुझे एक बार check out करने दो, थोड़ा सा doubt है कि वो deleted portion ने से नहीं आना चाहिए, आपको इसकी तकलिब नहीं होना चाहिए, बाकि कुछ नहीं, I think, I think, I think, law of equipartations, हाँ, इसको cut out कर सकते आप, ठीक है, यह सवाल लिखने की जौरत नहीं है, यह सवाल मत लिखना, ठीक है, ओके, degree of freedom, diatomic, हाँ, correct भाईय, उसको cut कर देना, ठीक है, degree of freedom, diatomic, degree of freedom में, diatomic यो जो cut होना चाहिए था, sorry for inconvenience, नहीं, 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 मेर्स relations है क्या इसमें, monatomic, diatomic, constant pressure, नहीं होना चाहिए, sorry for inconvenience, होना चाहिए, sorry, sorry, कर दो, ठीक है, इसमें polyatomic के करो, polyatomic, ठीक है, क्योंकि equipartation questions कट हुआ था, इसलिए मैंने ये, लिख के दियने की कोशिश कर रहा था, इसलिए मैंने बोला, गल्ती नहीं होना चाहिए, बाज बाकी दूसरा कोच है नहीं, है, mass relations है, वो है, ये questions है, ठीक है, सेवन्त है बैया, define the coefficients of observation, coefficients of reflection, coefficients of transmission, या a plus r plus t is equal to 1, observation, reflection, transmission is equal to 1, ये प्रूप आता है कभी कभी है, प्रूप, question देखो, मैं ये नहीं बता सकता की question कैसे हैगा, questions का heart वही है, only उसको dress analog अलग पहिए जाने है, आदमी हुए है, मतलब questions कैसे हैं का ये कोई नहीं बता सकता है, अच्छल मैं बोड की कहाने बता रहा हू, questions बनानी की, जो technique होती हो, depend होती है, setter, paper setter को पर, with a neat label diagram, and explain the perfectly black body, पता है ना आप लोगों को perfectly black body, ऐसे निकालते हैं हम लोग, याद होगा आप लोगों का ऐसे, यहां पर conical projection, यह इसकी बात कर रहा हूँतीगा, यह यह, उसके बाद में, यह जो है बाईया, यह graph है ऐसे, पता है ना आप लोगों को, यह graph है, यह दोनों में, spectrum distribution of perfectly black body radiation, इसमें दोनों बच्चे, देखो, draw the label diagram, दोनों सवाल पर सवाल आने की chances होते, बहुत बार आचुका है, आप लोग कोई भी questions पर उठाओ, भाईया, पुराना सिलाबस हो तो क्या हुआ, लेकिन सवाल तो हुई है, चप्टर हुई है, स्टेड विंड डिस्प्लेस्मेंट लोग, बहुत इंपोर्टन देखो, एक, दो, तीन, चार, पाच, पाच कोश्चन बहुत इंपोर्टन से, और एक, पुरू, यह प्रेशर वाला एक क्वेश्चन बहुत इंपोर्टन से, हंड्रेड परसन इस पाच सवाल में से, दो सवाल तो आने वाले, एक या दो सवाल तो आने वाले, कौन सा, एक, यह डाइग्राम की रिए, एक, एक, स्प्रेक्टरन डिश्टोपिशन और फिर्विंकी ब्लैबोडी, उसके बाद में स्टेट विंड डिस्प्लेस्मेंट ला, या स्टेपन्स ला, या क्लिचप्स ला, ला के उपर सवाल बनता ही बनता, यह जो नीचे वाले, जो ला लिखे दे रहा होना, हंड्रेड परसंट होते में या, और यह क्वेशन्स, ऐसे यह पास सवाल को जादा फोकस करें, बाकी को उपर करना ही, नहीं करना है, लेकिन यह मोस्ट इंपोर्टन सवाल में, कहां से, 8, 9, 10, 11, यह इसको 12 बताओ, straight and explain the staples law, और 1, पाच्छे questions बहुत जादा अच्छे करना है, मतलब फिक्स मार करना है, तो यह सवाल के उपर जादा फोकस करो, इस पर लाइटली फोकस किया तो भी चलता है, तो बच्चों यह थी important question, अगले series को, अगर आप लोग चालू रखना चाते तो comment करो यार, share करो, अगर share ही नहीं होता ही वीडियो, तो फाइदा ही नहीं होता, मुझे भी energy नहीं मिलती, energy मिलने का काम आप लोग कर सकते, इतना share करो, इतना share करो कि यार, मैं इससे भी खत्रणा खत्रणा का आप लोगों को कुछ ideas, board के बारे में, CET के बारे में देते रहूंगा, चलो, thank you and best luck for your study.